तो इस IPL का सीजन जितना ज़्यादा मज़िदार और रोमांचक होगा उतना ही हम फैंस के लिए दर्दभारा साबित होगा क्योंकि इस साल हमें ना ही दिखने वाले हैं हमारे कैप्टन पूल एमेज दोनी CSK के कप्तान और ना ही दिखने वाले है हमारे हिटमैन रोईच शर्मा मुंबई इंडियन्स के कप्तान और पिछले दो सालों से नई है हमारे किंग कोल इभी RCB के कप्तान मतलब इस देश के ये तीन सबसे बड़े क्रिकेट के महरतियों ने अपने कप्तानी का कारवा दूसरे के कंदों पे डाल दिया और IPL में अपने कप्तानी का सफर हमेशा के लिए खतम करके हम जैसे फैंस के दिलों से धड़कन को ही अलग कर दिया क्योंकि हमने जब से IPL को देखना शुरू किया तब से यदिगज IPL में अपने अपने टीमों के कप्तान थे और आज इस सालीन में से कोई भी कप्तान नहीं होगा तो अलग सा सुनापन लगेगा और हम फैंस का पूराने दिनों